जी, ये हमारे लिए बड़े गर्व की बात है कि शिक्षित लोग भी कृषि के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। डॉक्टर विवेक भुस्कुटे जो कि MBBS किसान हैं, आपने डॉक्टरी की है, MBBS की उपाधि अर्जित की है, इसके बावजूद भी आप खेती किसानी में पूरी तरह लिप्त हैं। डॉक्टर विवेक भुस्कुटे पेशे से चिकित्सक, आपको बच्चों के इलाज में मास्टरी हासिल है। जबलपुर से MBBS करने के बाद आप अपने गांव टिमरनी से गढ़ी आ गए। आपके पिता ऑर्गेनिक खेती के विशेषज्ञ हैं। पिता की आयु बढ़ी तो आपने डॉक्टरी के साथ उनके कृषि कार्य को संभाला और उसमें नित नए प्रयोग किए। आपका पूरा परिवार चिकित्सक है, लेकिन आप खुद को गांव और मिट्टी से दूर नहीं कर पाए। आप अपने इलाके को चिकित्सा सुविधा के साथ साथ ऑर्गेनिक खेती के गुर भी सिखा रहे हैं। आप आरोग्यम, आरोग्य निलयम और आरोग्य मित्र का संचालन करते हैं। आप वैदिक विद्यापीठ के संयुक्त सचिव भी हैं। हम आपके प्रति समर्पित भाव से ये DAKHAL अवार्ड आपको सौंप चुके हैं। अब आप अपनी बात कहें।
इस चकाचौंध भरी राजधानी में किसान, खेती और जैविक खेती, ये विषय अगर सबसे पहले आएंगे तो निश्चित रूप से आधी समस्याएं वैसे ही हल होने वाली है। हमारे प्रधानमंत्री ऐसे पहले सर्वोच्च नेता हैं जिन्होंने जैविक खेती का बार-बार शब्द उच्चारण किया। अभी तक तो कोई हिम्मत ही नहीं करता था जैविक खेती की बोलने की। और मुझे पूरा विश्वास है कि माँ नर्मदा के सच्चे उपासक हमारे वर्तमान कृषि मंत्री श्री कमल जी के नेतृत्व में मध्य प्रदेश में भी जैविक खेती की दिशा में आगामी तीन वर्षों में एक बहुत बड़ी क्रांति होने वाली है। भोपाल के सब लोग जैविक कृषि को प्रोत्साहन दें अपने अच्छे स्वास्थ्य के लिए, क्योंकि मैं एक डॉक्टर भी हूँ, इसलिए मैं कह सकता हूँ कि वर्तमान जो कीटनाशक हैं वो सब डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर से लेके कैंसर सब बीमारियाँ उत्पन्न कर रहे हैं। तो हम उपभोक्ता के नाते भी जैविक कृषकों को प्रोत्साहन दें, उनका माल खरीदें। और मैं हमारे होनहार कृषि मंत्री जी से भी अनुरोध करता हूं कि आप तीन साल में मध्य प्रदेश को जैविक खेती में एक नई ऊंचाइयों तक पहुंचाएं। नमस्कार।